नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अब आपको आधार सेवा केंद्र जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगा। अब घर बैठे अपने मोबाइल से Aadhar Card Me Name, जन्म तिथि और एड्रेस को चेंज कर सकते हैं मात्र पांच मिनट में। तो दोस्तों, अगर आपको भी Aadhar Card में करेक्शन करना है तो इस वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको Aadhar card का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको इस प्रकार से चले आना है और इस ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप Aadhar Card में किसी प्रकार का सुधार करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया है लॉगिन। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर लेना है। उसके बाद कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है और उसके बाद सेंड ओटीपी के बटन पे क्लिक कर देना इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, आपके Aadhar card के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा एक ऑप्शन लॉगिन का। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आधार आईडी नंबर से इस प्रकार से लॉगिन हो जाते हैं और लॉगिन होने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए जितना भी Aadhar card का सर्विस है इस प्रकार से आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमें Aadhar Card में अपडेट करना है नाम, जन्म तिथि, एड्रेस। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया गया है अपडेट आधार ऑनलाइन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का एक इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए बताएगा कि Aadhar Card में किस प्रकार से अपडेट कर सकते हैं, अपडेट करने का कितना चार्ज आपको देना है, इस प्रकार से यहाँ पे देखिए यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया गया प्रोसीड टू अपडेट आधार, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ से Aadhar Card में जो भी आपको अपडेट करना होगा यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। जैसे अगर आप नाम अपडेट करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है और लाइफ में आप जो है कि यहाँ पे दो बार अपडेट कर सकते हैं। अगर Aadhar Card Me Date Of Birth को अपडेट करना चाहते हैं तो सेकेंड वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है और लाइफ में आप एक बार अपडेट कर सकते हैं। अगर Aadhar Card में जेंडर को अपडेट करना चाहते हैं तो थर्ड वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है और ये लाइफ में एक बार अपडेट कर सकते हैं। अगर Aadhar Card में एड्रेस को सुधार करना चाहते हैं या बदलना चाहते हैं तो लास्ट वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है और दोस्तों ये जो है कि आप 12 महीना में एक बार सुधार कर सकते हैं।
तो यहाँ पे देखिए जैसे नाम को अगर आपको अपडेट करना है तो नाम को इस प्रकार से सिलेक्ट करना है। देखिए इस प्रकार से सिलेक्ट करना है। उसके बाद अगर आपको डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करना है तो इस प्रकार से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप जेंडर को अपडेट करना है तो इस प्रकार से सिलेक्ट करते जाना है। और अगर जो भी आपको अपडेट करना है इस प्रकार से आपको सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद भी आपको प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे चलिए हम आपको क्लिक करके दिखाते हैं नाम। तो यहाँ पे देखिए नाम को सिलेक्ट कर लिया और नाम सिलेक्ट करने के बाद जो प्रोसीड टू अपडेट के आधार के ऑप्शन पे क्लिक करना है इस प्रकार से। उसके बाद जो कि अगला पेज जो कि यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए इस प्रकार से देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको इस प्रकार से नीचे आना और यहाँ पे देखिए सबसे पहले इस बॉक्स में न्यू नाम को आपको टाइप कर लेना हो। जो आपको नाम चेंज करना है उस नाम को इस बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है। उसके बाद जो कि इस बॉक्स में ऑटोमेटिक हिंदी में यहाँ पे टाइप हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको डॉक्यूमेंट अपलोड जो करना है तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन दिया गया है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, देखिए अगर आप गैलरी से अपलोड करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना। अगर आप डिजी लॉकर से अपलोड करना चाहते हैं तो सेकेंड वाले ऑप्शन को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो नाम प्रूफ में आप क्या डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना होगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पे एक लिस्ट ओपन हो जाता है नेम प्रूफ के लिए। तो इस लिस्ट में से आपके पास कोई ना कोई एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तब जाकर आप नाम को अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर चलिए मेरे पास PAN Card है तो PAN Card वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा इस प्रकार से। सिलेक्ट करने के बाद जो कि आपको यहाँ पे क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए अपना दस्तावेज को अपलोड करने के लिए इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो इस प्रकार से आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद जो कंटिन्यू टू अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है इस प्रकार से। उसके बाद अपना फाइल को सिलेक्ट कर लेना है और जिस फाइल में आप डॉक्यूमेंट के रखे हुए हैं तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं इस प्रकार से। सिलेक्ट करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर आपका ग्रीन इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाएगा और 100% अगर इस प्रकार से लिखा जाता है तो यहाँ पे आपका जो भी डॉक्यूमेंट दस्तावेज बनाए आपका बिल्कुल सही है। और दोस्तों यहाँ पे जो कि आपको पीडीएफ में अपलोड करना होगा, एक एमबी से कम आपको अपलोड कर देना है। और उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना इस प्रकार से। और उसके बाद देखिए दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है और जो नाम आप करेक्शन कर रहे हैं इस प्रकार से आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगर इसमें अगर सुधार करना चाहते हैं, अगर गलत है तो यहाँ पे आप एडिट अपलोड नेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। अगर सब सही है तो आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना, दोनों बॉक्स पे टिक आउट करना होगा इस प्रकार से। टिक आउट करने के बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है इस प्रकार से। और उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन इस प्रकार से ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए आपको पचास रुपए का चार्ज देना होगा अपडेट करने के लिए। तो चार्ज देने के लिए आपको क्या करना होगा, तो इस बॉक्स को आपको टिक आउट करना और टिक आउट करने के बाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा मेक पेमेंट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना इस प्रकार से। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों पेमेंट करने के लिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, चार ऑप्शन से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो जिसे आपको सुविधा पड़ता है तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना होगा।
तो चलिए हम वॉलेट पे क्लिक करते हैं। इस प्रकार से क्लिक करने के बाद देखिए इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन भी आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो चलिए मेरे पास जो सुविधा है तो यहाँ पे पे फोन का सुविधा है, तो इस वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना, इस प्रकार से हो जाएगा। तो सबसे पहले जो है कि आपको इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना होगा। पे फोन जो नंबर इस बॉक्स में टाइप कर लें, उसके बाद सेंड ओटीपी के बटन पे क्लिक कर देना और उसके बाद इस बॉक्स में ओटीपी को टाइप कर लें, उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो चलिए लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं इस प्रकार से। उसके बाद देखिए यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है और नीचे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा पे। पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद देखिए दोस्तों इस प्रकार का एक टाइम यहाँ पे ओपन हो जाता है और इसी टाइम में जो कि अपना पे फोन एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। तो चलिए हम ओपन कर लेते हैं। पे फोन एप्लीकेशन ओपन करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पचास रुपए का रिक्वेस्ट यहाँ पे आ गया, तो इसको आपको क्या करना होगा, तो पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद यूपीआई नंबर आपको टाइप कर देना। उसके बाद जो कि आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है, जो इस प्रकार से आपको इंटरफेस आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और उसके बाद फिर से आपको उसी वेबसाइट पर चले जाना और वहां से आपको देखिए इस प्रकार का आपको एक रिसीविंग मिल जाएगा। और दोस्तों Aadhar Card में अपडेट होने का जो प्रोसेस है तो यहाँ पे देखिए पांच से सात दिन में जो है कि आपके Aadhar Card में यहाँ पे अपडेट हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए वर्किंग डे जो दिया गया है पांच से सात दिन में जो है कि अपडेट हो जाता है। तो दोस्तों इसी प्रकार से जो है कि Aadhar Card Me Name, जन्म तिथि, एड्रेस को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।